हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome back once again. So guys, पिछला वीडियो आप लोगों को पता है मैं लाया था Mp sub engineer का सिविल वाले स्टूडेंट के लिए क्या रहने वाला syllabus. मैं syllabus में आप लोग को बताया कि कौन कौन सा सब्जेक्ट से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है एंड उस वीडियो में आप लोग से एक चीज़ डिस्कस करा था कि आने वाले मैं वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि सब्जेक्ट वाइज वेटेज क्या होने वाला है, उसमें काम चल रहा है। और अभी मैं पिछला सेवन पेपर का एनालिसिस करके, सेवन पेपर मतलब समझ लो कि आपको चौदह सौ हो गया, चौदह सौ क्वेश्चन, क्योंकि सात सौ क्वेश्चन हो गया टेक्निकल का एंड सात सौ क्वेश्चन हो गया नॉन टेक्निकल का। तो ये काफ़ी बड़ा डाटा होता है। इस बेसिस पे मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि क्या रहने वाला सब्जेक्ट वाइज वेटेज। फिलहाल अभी हम लोग बात करेंगे टेक्निकल वाले का। जैसे मैंने कहा नॉन टेक्निकल को तो सभी के लिए कॉमन रहता है, मैकेनिकल रहे, सिविल रहे या इलेक्ट्रिकल रहे, तो वो एक वीडियो फाइनल देख लीजिएगा। फिलहाल अभी हम लोग बात करेंगे टेक्निकल वाला, मतलब सेवन हंड्रेड क्वेश्चन से। हर एक आपको पता है ना कि ये जो आपका पैटर्न रहता है दो सौ मार्क्स का पूछा जाता है, हंड्रेड पूछा जाता है टेक्निकल और पूछा जाता है हंड्रेड नॉन टेक्निकल। तो हंड्रेड जो टेक्निकल है तो सात पेपर को किया गया तो सात सौ क्वेश्चन आ जाता। उस सात सौ क्वेश्चन से किस सब्जेक्ट से कितना नंबर पूछा गया, मैक्सिमम जो क्वेश्चन वो किस सब्जेक्ट से पूछा गया है, यानी उस बेसिस पे आपको पता चलेगा कि सब्जेक्ट वाइज वेटेज क्या है। तो चलिए डिस्कस करते हैं और ये काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है और इसको बनाने में मुझे काफ़ी मेहनत लगा है। तो I hope so कि ये मेहनत जो है आप लोग को हेल्प करेगा और उस बेसिस पे आप प्रिपरेशन करोगे और आप रिजल्ट दिखाओगे लाके। और मुझे ज़रूर बताइएगा व्हाट्सअप में या फिर टेलीग्राम में या फिर कमेंट में कि सर आपका जो दिया गया डाटा वो काफ़ी हेल्पफुल रहा और मैं एग्जाम को क्वालिफाई करा। तो चलिए डिस्कस करते हैं। अच्छा, उससे पहले जैसे मैं हमेशा स्टार्ट करता हूं, ये बेसिकली आपका क्या चल रहा है भाई, Mp sub engineer का गाइडेंस सीरीज चल रहा है। लगभग अभी तक चार पांच वीडियो आ चुका है। अगर मैं आपसे कहूं इससे पहले सिविल का जो है ये एक वीडियो आ चुका था जिसमें मैं डिटेल वाइज syllabus का डिस्कशन करा था। इससे पहले मैकेनिकल का आया था, बट उससे पहले मैं और एक वीडियो लाया था इंट्रोडक्शन वीडियो, जिसमें मैं जो आपका आया है Mp sub engineer का नोटिफिकेशन उसके बारे में डिटेल डिस्कस करा था, कब से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, लास्ट डेट क्या रहने वाला है, education qualification, eligible criteria, salary कितना मिलेगा, हर चीज़ हर चीज़ इंपॉर्टेंट, एग्जाम डेट कब है और बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में। तो हम लोग उसी को फॉलो करते हुए, यानी कि गाइडेंस सीरीज को फॉलो करते हुए आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं सब्जेक्ट वाइज वेटेज। तो थोड़ा सा आज भी हम लोग ओवरव्यू देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले ये आपका नेम ऑफ अथॉरिटी कहाँ से निकला है, तो एमपी से निकला फॉर्म है, Sub Engineer और इंजीनियर के लिए निकला है। नंबर ऑफ वैकेंसी आप देख सकते हो 2557 है। एंड कैटेगरी क्या है, इंजीनियरिंग जॉब है आपका। एग्जाम डेट कब रखा गया, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर, यानी एग्जाम डेट आपका फाइनल कर दिया गया। अभी से आपका पचास पचपन दिन आपका है एग्जाम का, राइट। एंड ऑनलाइन अगर मैं बात करूं कब से स्टार्ट होने वाला फॉर्म अप्लाई, तो एक अगस्त से स्टार्ट होगा, लास्ट डेट हो जाएगा आपका सोलह अगस्त। सोलह अगस्त लास्ट है डेट फॉर्म फिलअप करने का। कहाँ से अप्लाई कर सकते हो, ये ऑफिशियल वेबसाइट है P E B dot M P dot G O V dot in. और मैं अगर exam pattern का बात करूं कैसे होगा, तो एक ही एग्जाम होगा तो बट दो पार्ट में होगा। फर्स्ट पार्ट होगा नॉन टेक्निकल, सेकंड पार्ट होगा टेक्निकल। तो अगर नॉन टेक्निकल का बात करेंगे तो हंड्रेड नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछा जाएगा, हंड्रेड मार्क्स का।
एंड टेक्निकल का बात करेंगे तो फिर से 100 मार्क्स का एंड 100 आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेगा। अगर मैं बात करूँगा नॉन टेक्निकल में क्या क्या रहने वाला है तो आपका जीके रहने वाला है, रीजनिंग रहने वाला है, हिंदी रहने वाला है, साइंस रहने वाला है, इंग्लिश रहने वाला है, कंप्यूटर रहने वाला है और मैथ रहने वाला है। इन सबको मिला के 100 मार्क्स रहेगा, 100 क्वेश्चन का, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का। एंड अगर बात करें टेक्निकल का तो टेक्निकल जो भी आप जिस आप ब्रांच से बिलोंग करते हो, सिविल तो सिविल का 100, मैकेनिकल तो मैकेनिकल का 100, अगर इलेक्ट्रिकल तो इलेक्ट्रिकल का 100, इस तरह से सभी ब्रांच का रहेगा 100 मार्क्स 100 क्वेश्चन का, यानी कि टोटल 200 आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, 200 मार्क्स का, हर एक क्वेश्चन एक मार्क का। कोई भी इसमें नेगेटिव नहीं रहने वाला है और आपको 3 घंटा टाइम मिलने वाला है। इन दोनों को मिला के कितना मिलेगा, 3 आवर आपको टाइम मिला। नेगेटिव नहीं रहने वाला, क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ये आपको पता है प्रीवियस का जो पेपर हुआ उस बेसिस पे नोटिफिकेशन में ऐसा नेगेटिव का कोई बात नहीं किया गया उस बेसिस पे, और जैसे पहले 3 महीना पहले आया था जिसको विदड्रॉ कर लिया गया था उस बेसिस पे नेगेटिव आपसे नहीं पूछा जाएगा। तो सिंपली ये चीज़ जान लिए। चलिए नाउ डिस्कशन करते हैं हम लोग सब्जेक्ट वाइज वेटेज। इसको बनाने में काफ़ी मेहनत लगा है जैसे मैं कह रहा हूँ। अच्छा, और एक चीज़ मैं बार बार बोलता हूँ, आप लोग को पता होना चाहिए कि सर आप में मन से अपना बना लिए हैं क्या? नहीं डियर, मन से नहीं बनाए। आप जब P E B dot G O V dot in में जाते हो तो यहाँ पे आप एक कॉर्नर में मिलेगा, ये तो सबसे पहले देख सकते हो ये रिवाइज नोटिस है। रिवाइज नोटिस क्यों? क्योंकि 3 मंथ पहले ही ये आ चुका था MP sub engineer का वैकेंसी, जिसमें 3,500 वैकेंसी था, जिसको घटा के अभी 2,500 कर दिया गया है ना। बोल, बोला तो ये गया था कि वैकेंसी बढ़ेगा, बट उल्टा हुआ, वैकेंसी घट गया है। खैर कोई नहीं, अब उसको नहीं सोचना, प्रिपरेशन करना है, ठीक है। मैं फिर भी बता देता हूँ ताकि रिवाइज नोटिस क्यों लिखा गया वो आपको पता चले। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो 4 कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे ओल्ड क्वेश्चन पेपर दिया गया है, तो यहाँ पे क्वेश्चन पेपर अपलोड कर दिया गया है ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा। आप चाहो तो डाउनलोड करके आप खुद एनालिसिस करके ये डाटा कलेक्ट कर सकते हो। लेकिन आप लोग को अगर उतना मेहनत नहीं करना, काफ़ी इसमें मशक्कत करना पड़ता है, 8-10 घंटा का मेहनत, 700 क्वेश्चन को चेक करो, कहाँ से कितना क्वेश्चन हर सब्जेक्ट वाइज पूछा गया है, पर ईयर कितना पूछा गया, तब जाके डाटा बनता है। तो काफ़ी ये प्रीटी हार्ड जॉब है, बट मैं आप लोग के लिए हूँ, जैसे मैं कहता हूँ हम है तो क्या गम है, तो आप लोग को बस देखना है, छोटा सा वीडियो 10 मिनट का वीडियो देखिए, आपका सब, सब काम बन जाएगा। चलिए डिस्कस करते हैं। देखो जितना सब्जेक्ट है, जैसे आपको बीएम देख सकते हो, है ना, बिल्डिंग मटेरियल, आरसीसी देख सकते हो, सर्वेइंग है, इन्वायरमेंट है, सॉइल है, सोम है, टॉस है, एफएम है, डब्ल्यूआरई है, ट्रांसपोर्टेशन है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे सॉइल है, स्टील है एंड क्यूएससी है, सब सब्जेक्ट यहाँ लिखा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने कहा था ना 700 क्वेश्चन को लिया गया है, तो 2017 का एक एग्जाम हुआ है, ठीक है, 2017, 2017 तीन पेपर में एग्जाम हुआ था 2017 में। सिमिलरली 2018 का तीन पेपर, तीन पेपर, तीन पेपर एंड 2020। तो आप देख सकते हो 1 2 3 4 5 6 एंड 7, 7 पेपर को लिया गया है। अब देखो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं, अब हम लोग वन बाय वन करके सारे सब्जेक्ट को। सबसे पहले अगर बात करें हम लोग बिल्डिंग मटेरियल बीएम का, तो 2017 का बात करते पहले 8 जुलाई को हुआ था, फिर 9 जुलाई को हुआ पेपर वन और पेपर बी, है ना, दो शिफ्ट में हुआ था, तो ये तीन हो गया। तो देखो यहाँ पे देख सकते हो 13 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, बीएम से कितना 30 नंबर का। फिर से बात करेंगे 13 नंबर 14 नंबर, मतलब 2017 में 13 14 के बीच में वेरी कर रहा था। 18 का बात करेंगे तो 18 में तीन पेपर है, 2 सितंबर और 4 सितंबर का दो पेपर, तो 12 16 13, it means ये 13 और 14 के बीच में अभी अभी भी एवरेज बनाए हुए है। अगर 20 लेटेस्ट पैटर्न का बात करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है, तो 15 नंबर पूछा गया, मतलब और एक नंबर बढ़ ही गया एवरेज से। It means ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो जा रहा है। चलिए डिस्कस करते हैं अब आरसीसी का। अगर मैं आरसीसी का यहाँ पे बात करूं तो 2016 में तो 6 नंबर पूछा गया था, फिर देखो 17 में मतलब 6 5 5, 18 का बात करेंगे तो 8 5 10, लेकिन अब देखो जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा ना, 18 तक आते आते 10 और 2000 अगर 20 का बात करेंगे तो 12 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है। अब बात करते हैं सर्वेइंग का। सर्वेइंग देख सकते हो 2017 में छत्तीस नंबर, छत्तीस नंबर मायने रखता है, 40 के आसपास का है। 17 में बात करेंगे फिर से अलग शिफ्ट में पूछा गया 9 जुलाई को 10 दस नंबर का, 9 जुलाई फिर पार्ट बी में 9 का। 18 में बात करेंगे सात सात नंबर, 15 नंबर, 9 नंबर एंड 2020 में 14 नंबर। It means 36, 10, 7, 9, 15, it means ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ से भी वेटेज रहता है। आगे डिस्कस करते हैं इन्वायरमेंट। सत्रह में तो बहुत ही कम पूछा था एक बारी, ठीक है, छः नंबर, लेकिन उसके बाद जो है 9 जुलाई को एंड 9 जुलाई के सेकंड पार्ट में 10-12 नंबर का। 18 में भी अच्छे बहुत अच्छा पूछा गया था, 12 नंबर, 14 नंबर, 13 नंबर एंड 2010 में 10 नंबर। इस बार कम पूछा गया है, हो सकता है इस बार भी इसमें बढ़ा दे, 12-14 नंबर कर दे। एंड लास्टली आ जाता है, देखो यहाँ पे जो भी रेड बताया गया ना, ये ऐसे सब्जेक्ट है जो आपको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, ये 3 स्टार सब्जेक्ट है, ठीक है, 3 स्टार सब्जेक्ट है, टॉप वाला सब्जेक्ट है। सॉइल का बात करेंगे तो 17 में एक बार 5 नंबर, लेकिन उसके बाद देखो 12, 7, 10, 18 में देख लो 10, 12, 9 और इस बार 11 पूछा गया, राइट। तो ये जो आपके यहाँ पे सब्जेक्ट है ना, कितना हो जा रहा है भाई, 1 2 3 4 5। ये जो 5 सब्जेक्ट है, अगर इसको आप ध्यान से देखोगे, एवरेज निकालो, पहली बात यहाँ से 15 आ जा रहा है, यहाँ से कितना आ रहा है 15, फिर आया है 12, फिर यहाँ से पूछा गया 14, फिर पूछा गया 10 और फिर पूछा गया 11। तो देखो यहाँ पे 10, 20, 30, 40, 50 और यहाँ से कुछ हो जाएगा तेरा 60। It means 60 plus है यहाँ पे, मतलब आप सिर्फ 4 सब्जेक्ट को यहाँ पे पढ़ रहे हो ना, 5 सब्जेक्ट को अगर पढ़ रहे हो ना, तो 60 प्लस, मतलब ये 60 से लेकर 70 तक वेरी करेगा डियर, क्योंकि मैं सिर्फ 20 का लेकर चल रहा हूँ। अगर किसी किसी में देख रहे हो इससे ज़्यादा पूछा गया, जैसे यहाँ पे 11 लिए हैं सॉइल का, लेकिन देखो 2018 में 12 नंबर से भी पूछा ये चीज़। सिमिलरली अगर बात करेंगे, हम लोग दिए हैं इन्वायरमेंट का 10 मात्र लिए हैं 2020 वाले, लेकिन 14 ही पूछा, 13 ही पूछा, तो 60 से लेकर 70 नंबर आप उठा सकते हो ओनली दिन these 5 subject. इस 5 सब्जेक्ट को अगर आप ध्यान दोगे ना, तो आप जो कितना नंबर ले सकते हो, इस इससे आप ले सकते हो 60 से लेकर 70 नंबर यहाँ से आप पिकअप कर सकते हो। तो इसीलिए मैं कह रहा था कि सब्जेक्ट वाइज वेटेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्टडी करना। अब बात करते हैं कुछ वैसे सब्जेक्ट जहां से इन सब्जेक्ट जब कंप्लीट हो जाए तब आपको जाना, क्योंकि टाइम आपके पास बहुत ही कम दिया गया है। जैसे आपको पता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर में आपका एग्जाम हो जाएगा एंड अभी जुलाई चल रहा है, तो जुलाई का कुछ दिन बचा हुआ, चार पाँच दिन, एंड आपका अगस्त एक मंथ बचा और उधर आपका चौबीस दिन, तो एक मंथ पूरा हो गया, इधर बीस दिन, तो मतलब कितना पचास पचपन दिन बचा हुआ, पचास दिन लेके चलो। तो पचास दिन में आपको इन सब्जेक्ट को तो ध्यान देना ही देना है। I hope so कि आप कुछ पढ़े होंगे, नहीं भी पढ़ेंगे तो आप इसको ध्यान दीजिए, और जो बच्चा पढ़ लिया तो सेकेंडरी ये सभी में जा सकते हो, ठीक है। चलिए अब डिस्कस करते हैं आगे। जैसे सो एस एम का, एफ एम सोम का बात करेंगे तो सोम में अगर मैं बात करेंगे 2020 में तो पाँच नंबर का पूछा गया था। कितना नंबर का पूछा गया था? फाइव नंबर का मात्र पूछा गया था। लेकिन 18 में बात करेंगे तो पाँच नौ छः, मतलब थोड़ा ज़्यादा पूछा गया था, और 2017 में और कम, तीन नंबर, दो नंबर, दो नंबर। तो ये मतलब इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, दो नंबर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वही मेरिट निकाल सकता, लेकिन सेकेंडरी ला सकते हो, प्राइमरी में वो पांच सब्जेक्ट हो गया। अच्छा और बात करते हैं, देखो यहाँ पे मैं और एक चीज़ को रख सकता हूँ, that is called your F M. F M F M थोड़ा सा मैं क्यों रखा हूँ नीचे ना, रीजन ये है कि ये इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है लेकिन थोड़ा लेंदी है, ये थोड़ा बड़ा सब्जेक्ट है, इसमें बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये मैकेनिकल वाले स्टूडेंट के लिए अच्छा रहता है, लेकिन सिविल वाले के लिए क्या रहता है, थोड़ा टफ सब्जेक्ट हो जाता है और काफ़ी लेंदी है। तो लेकिन क्योंकि यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन पूछा, सत्रह में बात करेंगे पाँच सत्रह पंद्रह, देख सकते हो सत्रह पंद्रह, लेकिन अठारह में घटा घटा दिया गया है आठ छः और चौदह, लेकिन एक बार चौदह पूछा गया था। एंड 2020 में बात करेंगे तो छः नंबर, तो ये कुछ भी कर सकता, हो सकता है इस बार चौदह पंद्रह नंबर पूछ दे, कुछ नहीं कर सकता। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है एफएम को, आपको टाइम मिले तो इसको जरूर ध्यान दीजिएगा। इसके बाद और एक मैं बता देता हूँ सोइल मैकेनिक्स, ठीक है। प्राइमरी में आप समझ गए पांच सब्जेक्ट, पांच सब्जेक्ट के बाद जो है वो मैं घेर रहा हूँ, उसको आप ध्यान देना। सोइल देखो सत्रह में पांच नंबर, बारह नंबर और सात नंबर पूछा गया था, अठारह में भी दस बारह नौ, काफी अच्छा है। एंड अगर मैं बात करूँ दो हज़ार बीस का तो ग्यारह नंबर, तो आप इसको भी लेके चलना। चलिए ये चीज हो गया। इसके बाद अगर मैं बात करूंगा तो डब्ल्यू आर ई से देखो 2017 में एक नंबर, दो नंबर, पाँच नंबर, अठारह में छः नंबर, चार नंबर, सात नंबर, एंड 2020 में नौ नंबर पूछा गया है। तो इसके बाद में ब्लू हो गया तो इसको मैं दे, दे देता हूँ, अब इससे घेर देता हूँ, ठीक है, ब्लू से। एंड then आ जाता है ट्रांसपोर्टेशन, वही छः सात नंबर, नौ नंबर, देखो सत्रह में नौ सात नौ, अठारह में नौ छः सात एंड दो हज़ार बीस में सात नंबर। एंड स्टील से बात करेंगे तो सत्रह में दो तीन नंबर से पूछा गया था, अठारह में सात तीन छः और दो हज़ार बीस में चार नंबर। सिमिलरली क्यूएससी से सत्रह में काफ़ी अच्छा पूछा गया था, बारह नंबर, उन्नीस नंबर, बारह नंबर, लेकिन अठारह में बात करें थोड़ा घटा दिया गया, पंद्रह दस सात और दो हज़ार बीस में मात्र पाँच नंबर। लेकिन अगर आप ऐसा ना हो जाए कि ये भी घुमा दे तो ये भी एक्सेप्शन में हो सकता है, तो क्यूएससी को भी ध्यान देना। तो प्राइमरी कौन सा सब्जेक्ट हो गया, five subject, BM, RCC, surveying, environment और सोयल। सेकेंडरी में किसको किसको रखेंगे, एफएम को, सोयल को और क्यूएससी को, और एक आ गया क्या, डब्ल्यूआरई को, और बाकी रिमेनिंग जो बचा सोम, टॉस, इसके बाद हो गया आपका ट्रांसपोर्टेशन, स्टील। इसको चाह तो सबसे लास्ट में प्रिपरेशन करना, अगर आपका प्रिपरेशन सब है ना तब इसको भी देख सकते हो, लेकिन प्राइमरी ये सबको रेगुलर पढ़ना है। इन पा-, पांच सब्जेक्ट को तो आपको रेगुलर पढ़ के चलना ही चलना है। इसमें और एक मैं इंक्लूड कर देता हूं, किसको, सोयल को। सोयल को मैं यहाँ पे इंक्लूड कर देता हूँ और एफएम को मैं इंक्लूड करता हूँ, चाहे तो जिसका बहुत अच्छा प्रिपरेशन है, बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं आप। अच्छा, ये अगर आप बोलेंगे सर किसको मैं लेके चलूँ, अगर मैं syllabus का बात करूँ, क्योंकि syllabus इसमें ज़्यादा बहुत अच्छे से नहीं दिया गया है, टॉपिक वाइज किस सब्जेक्ट से कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है, तो आप सिंपली ना एसएससी जेई को फॉलो कर सकते हो। अगर एसएससी से जेई का डिटेल वाइज आप डिस्कशन करेगा ना, मतलब syllabus को देखिएगा तो आप उससे भी फॉलो कीजिएगा, तो एज पर एज जेई का ही एग्जाम है तो उससे भी आप आराम से फोड़ सकते हो एग्जाम को कम टाइम में। और क्या मंत्र है इसका करने का, एसएससी जे का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लीजिएगा, आरआरबी जे का क्वेश्चन पेपर लगा लीजिएगा। और क्या है, और मैं आप लोग बता दूं, इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन का वन लाइनर क्वेश्चन को लगा लीजिएगा, ये कुछ और आपका ईएस मतलब गेट का हो गया वन लाइनर क्वेश्चन। ये अगर इतना कर लीजिएगा ना, मोर देन सफिशिएंट आपका हो जाएगा और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा मुझे लग रहा है। अगर आपका है प्रिपरेशन और अगर सही तरह से यूटिलाइज करते हो तब भी आप कर सकते हो। कैसे करना है कैसे नहीं करना है एक वीडियो में बना दूंगा, जैसे मैंने कहा अभी गाइडेंस सीरीज चल रहा ना, तो जो भी मुझे डाउट लगेगा ना, जैसा आप कमेंट कीजिएगा उस पर टॉपिक में बना दूंगा। जैसे बहुत सारा कमेंट इसमें भी आ रहा कि सर आप ऐसे बनाइए जिसमें तीस से लेकर पचास दिन में हम प्रिपरेशन कर लें, प्रैक्टिस बुक कहाँ से लगाएं, कहाँ से क्वेश्चन पेपर लगाएं, किस तरीके से नोट्स को पढ़े, रिवीजन कैसे करें, डेली में किस तरह टाइम को डे बाय डे रूटीन क्या करें, सब मैं बता दूंगा, डोंट वरी, जो आप लोग का हेल्प करे। और जैसे मैंने कहा मुझे कोई लालच नहीं है व्यू का, मैं अगर लाया हूँ स्टार्ट करा हूँ तो आप देखिएगा पूरा का पूरा गाइडेंस सीरीज दस रहे बारह वीडियो रहे, जो आपसे मुझे लगेगा डाउट आप लोग पूछिएगा उसमें बना दूंगा। बाकी आप लोग का श्रद्धा है, आप लोग अगर व्यू अच्छा मिलेगा तो अच्छी बात है, लाइक कीजिएगा, आप लोग का पसंद है कमेंट कीजिएगा, अच्छा लगेगा, उसमें थोड़ा मोटिवेशन हम लोग को मिलता है। लेकिन मैं ऐसा नहीं ना तो यहाँ पे पेड कोर्स के लिए इतना मैं मेहनत कर रहा हूँ ना किसी चीज़ के लिए, मुझे लग रहा है कि आप लोग को बनाना चाहिए, मैं आप लोग का हेल्प कर रहा हूँ। तो आप लोग को बस अगर आप अच्छा वीडियो लगा तो आप लोग लाइक कर सकते हो, कमेंट करके जरूर बताएगा, कोई डाउट रहे या फिर भाई अच्छा लगा तो वो भी आप बता सकते हो, राइट। Thank you वगैरह बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बोलने में कोई बुरा नहीं, मैं आप लोग के लिए तो मेहनत करो तो कर सकते हो, राइट। एंड चैनल को फॉलो जरूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इस तरह का कोई भी आपका गाइडेंस सीरीज है, जैसे एसएससी जेई आएगा, आरआरबी जेई आएगा, कोई भी स्टेट लेवल ए जेई का आता है तो मैं इसका पूरा का पूरा गाइडेंस सीरीज पूरा लाता हूँ, प्रॉपर लाता हूँ, कोई लाइन ना लाए, मैं एनालिसिस करके मेहनत करके मैं आप लोग के लिए लाता हूँ, राइट। जो भी कमेंट वगैरह करता हूँ उसका मैं रिप्लाई भी करूंगा, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, और गवर्नमेंट जॉब अपडेट भी लाता हूँ और कंटेंट तो मैं लाता ही लाता हूँ। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में। आई होप सो कि ये आप लोग को इन्फॉर्मेशन सही लगा होगा, एंड मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में गाइस, तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय।